हैं आप लोग। आज आप लोगों को कन्वेक्स mirror, उत्तल दर्पण और signconvention, दर्पण सूत्र और मैग्नीफाइंग पावर के बारे में बताएंगे। तो इसको देखिए ध्यान से। देखिए ये जो है उत्तल दर्पण है और इसमें हमेशा एक ही प्रकार का इमेज बनता है। क्या बनता है? काल्पनिक, सीधा और वस्तु से छोटा। काल्पनिक, काल्पनिक बनता है, सीधा बनता है और वस्तु से छोटा बनता है। ये बात समझ में आया? तो अब देखिए इसका जो है मतलब इसमें कुछ है नहीं, पी और एफ के भी बीच बनेगा इसमें इमेज। पी और एफ, फोकस और पोल के बीच ही इसमें इमेज बनेगा। वस्तु अगर अनंत में रहेगा तो फोकस पे बनेगा, अनंत के जैसे अंदर आएगा तो ये जो है शिफ्ट करता जाएगा इधर mirror की ओर, तो मतलब पी और एफ के बीच ही उसका इमेज बनेगा। ये इसका ध्यान रखना है। ये इसका लाइन डायग्राम है। जैसे क्या रिफ्लेक्ट हो गया, अब रिफ्लेक्ट हो गया तो उसको डॉटेड किए तो फोकस से निकला, क्योंकि जब पैरेलल आएगा तो फोकस से गुजरेगा। ये बता चुके हैं बहुत बार कि जब प्रकाश का किरण मुख्य अक्ष के समांतर आएगा तो कहाँ से गुजरेगा? फोकस से। चूँकि ये उत्तल दर्पण है तो इसका वर्चुअल होगा, प्रतीत होगा, तो इसको डॉटेड लाइन एफ से गुजरा, और एक लाइन जो है नॉर्मली जा रहा है तो वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से गुजरा। कट कहाँ किया? यहाँ पे कट किया, सीधा प्रतिबिंब बना, छोटा बना। ये बात समझ में आया होगा। तो ये देखिए इसमें जो है ये है इसका समरी टेबल। एक ही बात है बस, पी और एक्स के बीच रहेगा पोल एक्स। एक्स क्या है? लाइज बियॉन्ड सी यानी अनंत। पी और एक्स अनंत और पोल के बीच रहेगा वस्तु, तो इसका जो इमेज बनेगा पी और एफ के बीच बनेगा। बस एक ही कंसेप्ट है उत्तल दर्पण में। स्मॉल बनेगा, सीधा बनेगा, काल्पनिक बनेगा। ये देखिए इसका लाइन इस एक समझाया गया है कि देखिए फोकस पर सबसे छोटा इमेज बनेगा, अब फोकस के इधर जितना आते जाएगा तो बड़ा इमेज बनता जाएगा, लेकिन वस्तु से छोटा ही रहेगा। ये बात समझ में आया? चलिए अब, अब देखिए इसमें क्या है, यूज।
यूज ऑफ spherical mirror, तो देखिए अवतल दर्पण कॉन्केव mirror का, का डॉक्टर लोग करता है। कॉन्केव mirror का यूज डॉक्टर लोग करता है, माथा में यहाँ बांध लेता है और दांत देखता है, कान देखता है। तो इस तरह से चिकित्सा में भी डॉक्टर लोग अवतल दर्पण का उपयोग करता है। ये तो पहला उपयोग हो गया। अब देखिए नेक्स्ट देखिए, देखिए टॉर्च में जो होता है यहाँ भी कॉन्केव सरफेस का यूज होता है, यानी कॉन्केव mirror का यूज होता है, कॉन्केव सरफेस यानी अवतल दर्पण का, ताकि फोकस जो है, टॉर्च जो है लाइट का फोकस कर सके, फोकस कर सके। ये बात समझ में आया? ये इसमें यूज होता है टॉर्च में। ये देखिए, देखिए उत्तल दर्पण का यूज गाड़ी के साइड mirror में होता है। ये देखिए साइड mirror है गाड़ी का, इस तरह से उसको दिखाई पड़ता है कोई गाड़ी के पीछे से आ रहा है तो। तो ये उत्तल दर्पण है, ये बात समझ में आया। देखिए उत्तल दर्पण का यूज और एक जगह होता है, मॉल वॉल में होता है। मॉल में भी एक उत्तल दर्पण लगा हुआ रहता है ताकि सबका इमेज सीधा बनेगा, इसमें दिखाई भी पड़ेगा, पूरे कमरा का कवर भी होगा। तो उत्तल दर्पण का यूज मॉल में भी लोग करते हैं। ये बात समझ में आया। ये देखिए ये बहुत इम्पोर्टेंट है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। ये signconvention जो है ये बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जब न्यूमेरिकल सवाल बनेगा, आंकिक प्रश्न जब बनेगा mirror सूत्र का, mirror फार्मूला का, वन बाई एफ बराबर वन बाई एफ बराबर one by U plus one by V, ये mirror सूत्र है। इसका जब हम लोग सवाल सॉल्व करेंगे तो इसमें गलती क्या होता है, ये मतलब अक्सर गलती होता है कि किसको माइनस लें और किसको प्लस लें, किसको प्लस लें और किसको माइनस में लें। ये इसको बोलते हैं signconvention. माइनस प्लस का सिर्फ इतना ही अंतर है, इसमें डायरेक्शन का अंतर है, डायरेक्शन का सिर्फ अंतर है। अगर डायरेक्शन देखो, जो भी हम लोग कंसिडर करते हैं जैसे वस्तु की दूरी, वस्तु की दूरी कहाँ से नापेंगे तो पोल से नापेंगे, ध्रुव से। फोकस दूरी भी ध्रुव से नापेंगे, प्रतिबिंब की दूरी पोल से नापेंगे। यही है रेफरेंस पॉइंट, ध्रुव। तो ध्रुव से ही सब कुछ मापते हैं। तब ध्रुव तो ध्रुव से जब मापते हैं तो रे जो आता है किधर, देखिए इधर वस्तु हमेशा बायां तरफ रहेगा, दर्पण का बायां तरफ रहेगा वस्तु। <clears throat> तो वस्तु रे जो आएगा बाएं से दाएं की ओर रे जाएगा किरण, तो किरण के दिशा में अगर हम लोग मापते हैं तो उसको लेते हैं पॉजिटिव, और किरण के दिशा में ओपो, किरण की दिशा का अपोजिट अगर हम मापते हैं दूरी तो उसको लेते हैं नेगेटिव। तो देखिए यहाँ पर जो है, यहाँ से मान लीजिए वस्तु है, एक कैंडल दिख रहा है, ये कैंडल दिख रहा है आप लोगों को, ये क्या है, ये वस्तु है। तो वस्तु की दूरी P से नापेंगे हम लोग तो क्या हो जाएगा, ये माइनस की प्लस, ये होगा माइनस। क्यों? क्योंकि रे जा रहा है इधर और माप रहे हैं हम लोग इधर उल्टा, तो ये वस्तु क्या हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा। वस्तु की दूरी क्या होगा, नेगेटिव होगा। अगर रियल इमेज बनेगा तो रियल इमेज तो हमेशा इधर ही बनता है, तो वो भी क्या होगा, रियल इमेज की दूरी क्या हो जाएगा, वो भी नेगेटिव होगा। अगर mirror के इस पार बनता है तो इमेज का दूरी पॉजिटिव होगा। क्यों? क्योंकि प्रकाश भी इधर जा रहा है और दूरी भी इस दिशा में ही माप रहे हैं, तो वो पॉजिटिव हो जाएगा। यानी क्या कंसेप्ट निकला कि बाएं तरफ अगर वस्तु रहेगा, इमेज वस्तु तो रहेगा ही बाएं तरफ, वो तो वस्तु का दूरी हमेशा नेगेटिव होगा, याद रखना है। प्रतिबिंब की दूरी अगर रियल बनेगा प्रतिबिंब तो नेगेटिव होगा, इमेजिनरी बनेगा, काल्पनिक बनेगा तो पॉजिटिव होगा। ये समझ में आया? अच्छा, अब वस्तु की ऊंचाई, वस्तु की ऊंचाई जो है मुख्य अक्ष के ऊपर रहेगा, मुख्य अक्ष के अगर ऊपर रहेगा तो पॉजिटिव, और मुख्य अक्ष के नीचे रहेगा तो नेगेटिव। तो वस्तु तो मुख्य अक्ष के ऊपर ही रहता है, तो वस्तु की ऊंचाई जो है हमेशा पॉजिटिव होगा। लेकिन प्रतिबिंब अगर रियल बनेगा, रियल बनेगा तो मतलब उल्टा बनेगा प्रतिबिंब, उल्टा बनेगा तो नेगेटिव होगा, उल्टा बनेगा तो नेगेटिव होगा। यानी रियल इमेज बनेगा तो प्रतिबिंब की दूरी भी नेगेटिव, वस्तु की ऊंचाई भी नेगेटिव। काल्पनिक बनेगा इधर तो काल्पनिक बनेगा तो सीधा इमेज बनता है, तो उस केस में वस्तु की ऊंचाई पॉजिटिव होगा, वस्तु की दूरी भी पॉजिटिव होगा, ये प्रतिबिंब की दूरी भी पॉजिटिव होगा। तो ये बात समझ में आया। ये signconvention होता है, और ये नेगेटिव पॉजिटिव में बहुत गलती होता है, जिससे सवाल गलत आंसर निकलता है। ये बात समझ में आया। इसका समरी दिखाते हैं, इसका समरी भी, ये इसका समरी है signconvention का, कि जो वस्तु की दूरी जो होगा, वस्तु तो बाएं तरफ ही रहेगा, वस्तु हमेशा बाएं तरफ रहेगा, चाहे जो भी mirror रहे, चाहे जो भी mirror रहे, वस्तु हमेशा बाएं तरफ ही रहेगा। तो वस्तु की दूरी तो नेगेटिव होगा, हमेशा लेना है। ये बात समझ में आया। प्रतिबिंब जो है, रियल प्रतिबिंब तो बनता नहीं है कन्वेक्स में, कनकेव में रियल इमेज बनता है, तो रियल बनेगा तो नेगेटिव होगा क्योंकि बाएँ तरफ बनेगा, उसकी दूरी नेगेटिव होगा। वर्चुअल जो है उत्तल दर्पण में बनता है, अवतल में बनता है, एक केस में बनता है अवतल दर्पण में, तो दोनों पॉजिटिव लेंगे। फोकस दूरी जो होता है कन्वेक्स में हमेशा पॉजिटिव होता है, क्योंकि कन्वेक्स mirror जो होता है उसका फोकस यहाँ होता है, इसका वर्चुअल होता है, इसका फोकस ये हमेशा पॉजिटिव होता है। उत्तल दर्पण का फोकस दूरी नेगेटिव होता है हमेशा। ये बात समझ में आया। अब देखिए वस्तु की ऊंचाई जो है दोनों पॉजिटिव होगा, ये वस्तु की ऊंचाई है तो वस्तु की ऊंचाई तो हमेशा जो है मुख्य अक्ष के ऊपर ही रखा जाता है वस्तु को, तो ये दोनों पॉजिटिव होगा। इमेज जो है, इमेज कॉन्वेक्स में तो हमेशा काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, अवास्तविक प्रतिबिंब बनता है, तो हमेशा वो तो बनता है, रियल बनता ही नहीं है। और कनकेव में रियल बनता है तो नेगेटिव होगा, और जो काल्पनिक प्रतिबिंब दोनों में बनेगा वो पॉजिटिव होगा। तो क्या समझ में आया कि रियल बनेगा तो नेगेटिव होगा प्रतिबिंब की ऊंचाई, प्रतिबिंब की दूरी, और काल्पनिक बनेगा तो प्रतिबिंब की ऊंचाई पॉजिटिव होगा और प्रतिबिंब की दूरी भी पॉजिटिव होगा। उत्तल दर्पण में फोकस दूरी हमेशा पॉजिटिव होता है और अवतल दर्पण में फोकस दूरी नेगेटिव होता है। वस्तु की दूरी हमेशा नेगेटिव होता है। ये समरी से समझ में आया, ये बात समझ में आया होगा। ये है इसका हेडिंग, ये इसका हेडिंग है और ये इसका टेबल है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ये नोट करने लायक है। तो आगे देखिए, देखिए ये मैग्नीफाइंग पावर क्या है, मैग्नीफाइंग पावर, तो मैग्नीफाइंग पावर जो होता है वो होता है, ये देखिए ये फार्मूला है। मैग्नीफिकेशन जो होता है, इमेज का हाइट ऑब्जेक्ट का हाइट, ये फार्मूला है। इमेज का हाइट ऑब्जेक्ट का हाइट, मतलब वस्तु की ऊंचाई बटे प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे वस्तु की ऊंचाई, प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे वस्तु की ऊंचाई। इसको एम से डिनोट करते हैं, एम से डिनोट करते हैं। और यू और वी के फॉर्म में भी होता है। वो कैसे होता है? वो होता है, ये इसका फॉर्मूला है, ये देखिए ये फॉर्मूला है इसका। क्या है? इमेज का डिस्टेंस बाय ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, और माइनस फार्मूला में ही लगा रहता है ये। तो दो फार्मूला है मैग्नीफिकेशन का, मैग्नीफिकेशन का दो फार्मूला है, ये देखिए, ये समझ में आया। अच्छा, अब देखिए प्लेन mirror का जो होता है, प्लेन mirror जो होता है, मैग्निफिकेशन कितना होता है प्लेन mirror का? प्लस वन। क्यों? क्योंकि इसमें बराबर इमेज बनता है, वस्तु की ऊंचाई और प्रतिबिंब की ऊंचाई बराबर, मतलब जो है बराबर होता है। दूसरी बात, बराबर डिस्टेंस पे भी बनता है। तो जो है प्लेन mirror का मैग्निफिकेशन हमेशा प्लस वन होता है। ये बात समझ में आया। देखिए एक सवाल देखिए, एक सवाल देखिए क्या है। An object of height six centimetre is placed अठारह centimetre away from concave mirror. The image is formed twelve centimetre before the mirror. Find out following. क्या कह रहा है? कह रहा है कि एक जो है कनकेव mirror है, एक कनकेव mirror है, सवाल को समझिए पहले। एक कनकेव mirror है और एक ऑब्जेक्ट है सिक्स सेंटीमीटर प्लेस्ड अठारह सेंटीमीटर अवे फ्रॉम, अठारह सेंटीमीटर में वस्तु की दूरी कितना हो गया? ये अठारह सेंटीमीटर है वस्तु की दूरी, और हाइट कितना है? सिक्स सेंटीमीटर है, सिक्स सेंटीमीटर हाइट है वस्तु की। The image is form बारह सेंटीमीटर और इमेज का डिस्टेंस भी दिया हुआ है बारह सेंटीमीटर, you और भी दिया हुआ है, एच भी दिया हुआ है। तो फाइंड आउट क्या निकालना है? फोकल लेंथ निकालना है, रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालना है और इमेज हाइट निकालना है। ये क्वेश्चंस है। तो देखिए इसको कैसे बनाया गया है। देखिए यहाँ पे जो है और मैग्नीफा मैग्नीफिकेशन भी निकालना है। चार क्वेश्चन इसी में है। तो देखिए क्या दिया हुआ है। इसमें तो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस दिया हुआ है, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस दिया हुआ है, क्या होगा? नेगेटिव होगा। क्यों? क्योंकि ऑब्जेक्ट अभी बताया signconvention, वो हमेशा बाएं ओर होता है। इमेज का इमेज का डिस्टेंस भी नेगेटिव होगा क्योंकि इसी ओर बन रहा है, ये mirror के इसी ओर बन रहा है, तो ये भी नेगेटिव होगा। अभी signconvention में बताएं। वस्तु की हाइट पॉजिटिव होगा क्योंकि प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर रहता है। अब फोकल लेंथ निकालना है तो mirror फार्मूला लगाएंगे हम लोग। तो देखो ये mirror फार्मूला है, ये mirror फार्मूला है, mirror फार्मूला से इसको पुट कर दिया गया, वैल्यू पुट कर दिया तो फोकल लेंथ निकल गया। नेगेटिव ही निकलेगा, क्यों? क्योंकि अवतल दर्पण है और अवतल दर्पण का फोकस दूरी नेगेटिव होता है क्योंकि बायां तरफ है। अब आर निकल गया, आर और एफ में एस रिलेशन है, ये रिलेशन है, तो आर निकल गया, सेंटर ऑफ कर्वेचर निकल गया, कोई दिक्कत नहीं है। फोकल लेंथ निकल गया, ये निकल गया, कोई दिक्कत नहीं है।
ये निकल गया। अब इसका जो मैग्नीफाइंग पावर भी निकल जाएगा, U by minus U by V. तो देखो वी भी नेगेटिव है, यू भी नेगेटिव है, और इसको कैलकुलेशन किए तो ये निकला। इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब हुआ कि इमेज छोटा बन रहा है वस्तु से, क्योंकि एक से कम है, नेगेटिव है, तो इसका मतलब है उल्टा बन रहा है, वास्तविक बन रहा है। तो ये सारा चीज़ पता चल जाता है। तो ये बात है। और वस्तु की हाइट कैसे निकालेंगे, तो एक फार्मूला एच वन बाय मतलब वस्तु की ऊंचाई, प्रतिबिंब की ऊंचाई बाय वस्तु की ऊंचाई, एक फार्मूला। इस फार्मूला से हम लोग इसका हाइट कैलकुलेशन कर लिए, तो हाइट भी निकल गया, हाइट भी निकल गया, मैग्निफिकेशन भी निकल गया, फोकल लेंथ भी निकल गया, रेडियस ऑफ कर्वेचर भी निकल गया, ये सब निकल गया। इसमें कोई दिक्कत नहीं है इस सवाल का। आप लोग प्रैक्टिस कीजिए इसको। और जो है अब जो है इस पर न्यूमेरिकल्स चलेगा और mirror फार्मूला को भी प्रूफ कर, करेंगे, इसको प्रूफ करेंगे और न्यूमेरिकल्स चलेगा इस चैप्टर में। अब अब न्यूमेरिकल से ही सारा कंसेप्ट क्लियर होगा। तो उम्मीद है समझ में आया होगा। धन्यवाद।